अगर आप nmms exam दे चुके हैं या देने वाले हैं तो आपके मन में एक सवाल ज़रूर आता होगा कि nmms exam में इस बार पास करने के लिए कितना मार्क चाहिए, साथ ही इसका कट ऑफ कितना रहेगा और इसका आंसर की कब आएगा। तो इस video में आपको सारी जानकारी देने वाले हैं, तो बने रहेंगे वीडियो में लास्ट तक। मेरा नाम है श्रवण कुमार सागर। अगर आप एनएमएस से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं या तैयारी करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो जैसा कि आप जानते हैं, इसमें दो पेपर का एग्जाम देना होता है, एक सेट और एक mat, यानी शैक्षिक योग्यता परीक्षा और मानसिक योग्यता परीक्षा। और दोनों पेपर में नब्बे नब्बे प्रश्न पूछे जाते हैं और एक प्रश्न में एक अंक रहता है, यानी कुल नब्बे मार्क का परीक्षा होता है mat में और नब्बे का सेट में, तो टोटल हो गया एक सौ अस्सी मार्क। और इसमें जैसा कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। तो यहाँ पे देखिए कि अगर आप जनरल या ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको 40 परसेंट चाहिए दोनों पेपर में। अगर हम 90 का 40 परसेंट निकालते हैं तो ये आ जाएगा हमारा जीरो जीरो कट हो जाएगा, छत्तीस मार्क आता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको mat में भी छत्तीस से ज़्यादा चाहिए और सेट में भी छत्तीस से ज़्यादा चाहिए, तो आप क्वालिफाई कर जाते हैं। जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लिए है। लेकिन अगर आप एससी एसटी में आते हैं, अनुसूचित जनजाति अति पिछड़ा वर्ग में आते हैं एससी एसटी कैटेगरी में, तो इसमें क्या होता है कि आपको सिर्फ थर्टी टू परसेंट चाहिए। अगर हम नब्बे का थर्टी टू परसेंट निकालते हैं तो लगभग उनतीस आता है, यानी कि दोनों पेपर में आपको उनतीस से ज़्यादा मार्क चाहिए। ऐसा नहीं कि आप किसी एक पेपर में जो है सत्तर ले आते हैं, किसी एक पेपर में दस ही, तो पास नहीं करेंगे। दोनों पेपर में आपको पास करना अनिवार्य है। तो ये समझ में आ गया। अब होता क्या है, इसका कट ऑफ भी निकलता है। अब कट ऑफ क्या होता है ये देखिए, सभी राज्य में अलग अलग सीट है। पूरे भारत में एक लाख विद्यार्थियों का चयन होना है और सभी, इसलिए सभी राज्य का कोटा क्या है, अलग अलग है, यानी अलग अलग राज्य में जनसंख्या के आधार पर सीट निर्धारित किया गया। जैसे बिहार की बात करें तो पाँच हज़ार चार सौ अड़तीस सीट बिहार में है, यानी इतना ही स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा। तो होता क्या है, मान लीजिए चालीस हज़ार विद्यार्थी परीक्षा दे दिया। अब इसमें से क्या होगा कि अगर मान लीजिए छः हज़ार विद्यार्थी पास हो गया, जो पास मार्क है उस आधार पर, तब तो इसका कट ऑफ निकलेगा। अगर इससे कम विद्यार्थी पास करेगा तो कट ऑफ नहीं निकलेगा, जो भी पास मार्क लाया है सभी पास हो जाएंगे। लेकिन अगर उससे ज़्यादा विद्यार्थी अगर पास कर जाता है तब उसका कट ऑफ निकलेगा। अब ये क्या होता है देखिए, तो जैसे कि मान लीजिए जनरल में आते हैं तो आपको 110 से 115 मार्क लाना होगा, यानी जिसका रहेगा 110 से 115 के बीच में, तब उसका चयन किया जाएगा स्कॉलरशिप के लिए। अगर पास मार्क में ज़्यादा विद्यार्थी आ जाता है तब, नहीं आता है तब कोई दिक्कत नहीं है। ओबीसी में 100 से 105 मार्क पे चयन होगा, ई डब्ल्यू एस अगर है तो कैटेगरी में आते हैं तो 105 से 110 मार्क चाहिए टोटल, दोनों सब्जेक्ट मिला के। एस सी एस टी में आते हैं, एस सी में 90 से पंचानवे मार्क से ज़्यादा है तो चयन हो जाएगा। एस टी वाले के लिए भी 90 से पंचानवे मार्क दोनों पेपर मिला के आ रहा है तब जा कर के आपका चयन हो जाएगा। तो ये होता है कट ऑफ मार्क। अब बात करते हैं आंसर की के बारे में। तो एनएमएस एग्ज़ाम का आंसर की, जैसे आज एग्ज़ाम था मध्य प्रदेश में, तो इसका आंसर की आपको शाम के सात बजे लाइव क्लास होती है इसी चैनल पर, तो लाइव क्लास में आपको आंसर की बताएंगे। और भी स्टेट का जब एग्ज़ाम होगा तो उसका भी आंसर की आपको शाम के सात बजे लाइव क्लास में देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।